कि मेरा इंट्रेस्ट बहुत देखा हुगा एक को एक कृणि मेर से घृयर थी तो फोसमें में इसी तरह की बाते लोगों को बताता रहता हूं तो आज मैंने ये चीज देखी आपका जब मैं syllabus देख रहा था तो मैंने देखा है ये तो chapter बहुत जोरदार है ये तो अपने पढ़ाने का है बिल्कुल तो इसलिए मैंने आज सोचा कि आपको ये chapter पढ़ाया जाए और chapter में ये है बाल विकास और बाल विकास में आपका एक chapter है personality बाकी तो आपको सोना लिए मैं डेली बैसिस पर पढ़ा ही रहे है बाल विकास परियावरेंड अभी एक दो दिन से आपके classes नहीं आ रहे है क्योंकि थोड़ा से सबी teacher लोग व्यस्त है कल से आपकी classes वापस आ जाएगी regular ठीक है और आपको पता है मैं आपको बाल विका इसले बदन को देखके हम उसकी personality का अनुमान लगाते हैं किसी का बिल्कुल गोल मटोल चेहरा होता है तो हम बोलते हैं इसकी personality बहुत जोड़दार है किसी का आपने देखा होगा कि किसी का रहने का तरीका अलगी होता है जैसे कि कपड़े पहनने का तरीका होता है चलने का होता है बोलने का तरीका होता है जैसे कि आपने आपने देखा होगा कि बहुत सारी बार हम किसी को पसंद करने लगते हैं तो हम किसी को क्यों पसंद करते हैं क्योंकि उसका व्यक्तित्व होता है वो हमें बड़ा आकरशक लगता है बहुत सारी बार ऐसा होता है कि आपने दीखाआ क्या थी है ना लेकिन वह उसने आपने देख्याल क्या देखा अचेहरा लेकिन उसके प्रस्त्राइटीच जो है यह वह अच्छी टरह कींशरInच की वह किस टाइप का लड़का है उसके भाव कैसे हैं उसके विचार होती है और अगर हम किताबी चीज की बात करें तो personality जो है इसका उद्भव हुआ है लेटिन भाषा के persona शब्द से ठीक है persona का मतलब क्या होता है persona का मतलब यह होता है कि जैसे जो नाटक मंच पे यह जो लोग दूसरे व्यक्ति के कपड़े पहन के उसकी कलाकारी करते हैं ना दूसरे व्यक्ति के जैसे के होता है आपने रामायन देखने जाते हैं तो रामायन में जो राम का जो रोल करता है तो वो असली राम नहीं होता है लेकिन वो राम जी के कपड़े पहन के और ये बतानी कोशिश करता है कि देखिए उनका व्यक्तित्व कैसा था तो ये लेटिन भास्टा में पर्सो那ग का मतलब होता है मतलब की किसी दूसरे विक्ति के कपडों को धालन करके और उसका आपको नाटक करके बताना है कि वो उसके पर्सोनिटी की स्थाइब उसका व्यक्तित्व कैसा था ठीक है तो यह चेप्टर कम से कम मैं चार वीडियो में खतम करूगा तीन से चार क्योंकि यह बहुत बड़ा है और इसमें समझाने जैसी बहुत सारी चीजे हैं तो आप सारे वीडियो इस्टे बाइस्टे देखते रहेगा यह पहला वीडियो है ठीक है जो लोग नए है वो चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आपको सारी चीजे इस्टे बाइस्टे मिलती जाए अब देखिए आपके एक्जाम में बहुत सारी डेफिनेशन्स आती है तो हम लोग क्या करेंगे डेफिनेशन्स भी पढ़ते जाएंगी इसकी ठीक है अब देखिए जन्मजात प्रवती क्या होती है बहुत सारी बार हम बोलते ना कि आरे यह तो जनम से ही ऐसा है तो यह तो क्या होता है कि उसमें वंशानुगत मतलब की जैसे उसके दादा जी को बहुत गुस्सा आता था तो उसके पिता जी को भी गुस्सा आता था और उसक यही उनका व्यक्तित्व होता है कि कि जैसे आप हैं वह आपका व्यक्तित्व हैं जैसे बहुत सारे बार क्या होता है मतलब ये मेरा व्यक्तित्व है मैं ये मानने चलता हूँ कि वह एक इंसान है और ये उसका व्यक्तित. देखेए, अगर आपने इन चीजों को रियल में पढ़ा है, आपने केवल एगर केवल बिएड किया है और एकजाम में पास हुए हैं, तो उस चीज का कोई मतलब नहीं है, लेकिन अगर आपने इन चीजों को दिल से पढ़ाए, बहुत सही चीज़े ऐसी होती है, जो दिल से पढ़े जाती है, और बहुत सही चीज़े ऐसी होती है, जो किताबों में पढ़ी जाती है, है ना, तो अगर आपने इस चीज़े को दि व्यक्तित्व चेंज हो सकता है आप बताईए क्या मानलो मेरा जो व्यक्तित्व है क्या ये चेंज हो सकता है ये बिल्कुल चेंज हो सकता है ये समय क्या अप्वर्डिंग चेंज हो सकता है तो देखें इच्छाओं इसके अलब उसकी जो इच्छाएं होती है वो उसका व्यक प्लस उसकी जो मूल प्रवर्वतिय उसकी जो इच्छा है और उसकी अनुबव है उनस् versucht को क्या बोलते हैं उश्का व्यक्तित ठीक है तो व्यक्तित मतलब देखिए व्यक्तित्व जो होता है यह यूनिक है ऑप स्पेशिफिक मतलब अपूर्व है और विशिष्ट है मतलब कि अगर मान लोग कोई जुड़वा बच्चे दो पैदा हुए हैं तो ऐसा नहीं है कि वो दुनों एक जैसी जैसे कि वो एक पिच्चर देखी होगी ना अपने जुड़वा पिच्चर देखी होगी उसमें क्या होता है कि वो उसको लाग की मार रहा है तो इधर वो भी उसको लाग की मारता है तो ऐसा होता है क्या? ऐसा नहीं होता है वो तो नाटक करते है तो ऐसा तवरी है कि दो जुड़वा है तो वो same to same करेंगे same to same कभी नहीं करते हैं वो है ना? तो वो वाली बात है यह थो चलो मूव il में सामने दिखाता है कि इसने उदार से घूसा मारा और उसने उदार से मार दिया कांओ कर को उन Manson करो फिर घूसा मारो ऐसा उता है ऐसा नहीं होता है वो एक मूवीn है बड़ स्विक्ट्रित वजो होता है वो इनेसी कभी नहीं करते है वह विशिष्ट होता है मतलब खुद से self-consciousness आत्मचेतना व्यक्ति एक तरह से क्या है जब देहो जब आदमी self-consciousness में चला जाता है ना आत्मचेतना जब उसको अनुभा हो जाता ही कि मैं why I am here मैं यहां पर क्यों हूं और मैं कौन हूं दो साई बार ऐसा होता है है ना मतलब यह दुनिया लारी क्या है अपने को किसी से कोई मतलब नहीं रखना है है ना वह चीज़े तो वह आत्मचेतना सेल्फ कॉंशियसनेस कॉंशियस आप समझते हैं समझ कॉंशियस ना जैसे कि दो तरह के माइंड होते हैं मुझे रखते मेरा सलेक्षन होगा तो आपका सलेक्षन कभी नहीं होगा क्योंकि आपके सब्कॉंशियस तक यह बार पहुचा रहे हो ठीक है तीसरी चीज, इसके तीन पक्षों होते है, एक तो ग्रagytmakt ह scripture क्रीयात्मक, आप किस तरह की activities करते हैं, तीसरा होता है भावात्मक, मतलब बहुत साइ narc हमारी 마oku ilings dirigants अलगालग होती है, जैसे आप में देखा होगा कि किसीने मैंनों मैंको hurt व्यक्तित्व जड़ नहीं बलकि गतिशिल और परीवर्तित है जो हमारा विक्तित्व होता है क्यार पहले अपन केसे थे कुछ भी जैसे कि आपने रेखा हो तो जब हम छोटे थे तो ऐसे गाड़ी स्टार्ट करके जब गाड़ी नहीं रेती थी लेकिन ऐसे न्यू यू करके और ऐसा लगता है जिसे गाड़ी है और हम भाग जाते थे तो क्या वो चीज आज करेंगे अभी समझ रहे हो ना ऐसे जैसे बहुत सब्सक्राइब हम रेत के ओपर खेलते थे जब बच्पन में थे हैं ना कूत्ते थे कोई ध्यानिन देता था उमारे उपर लेकिन आज कुदो लोग बोले पागल हो गया कि क्या बात है तो व्यक्तित तो गतिशील है और परिवर्ति जैसे जो हमारा गुफ्फाहता है हमारा प्रेम होता है ये सब चीजे ये बच्पन से रस्यों देके मुझे तो वो लड़का बहुत पसंद है य्या वो लड़की बहुत पसंद है क्यों पसंद है क्योंकि उसके अंदर यह व्यक्तित वह यह इनलोसे किसी अश ambassador लगता है या वो सब के बारे में अच्छा सूचता है तो यह चीज ना यह जन्मजात होती है प्लस वातावरण आप की स्वातावरण में रहे हो मान लो कि हम मेरे साथ में ऐसे दोस्त है जो दिन भर सिग्रेट पिते हैं या जो जिनकी गलत आते हैं तो धीरे-दीरे क्या होग लर्णिंग और प्लस उसके जो अनुभाव है जो वो धीरे-दीरे अनुभाव करता है तो या फिर इसकी जगे आप अर्जन भी लिख सकते हो अनुभाव अधिगम प्लस अर्जन अब यह तो आपने पढ़ा ही होगा उसमें लर्णिंग एंड एक्विजिशन बहुत करते हैं लोग अदिगम मतलब सेखते हैं तो वह वह साइब हम लोग जैसे कोई कोर्स करते हैं तो वहां कोई सिखाया जाता है कि बड़ों से कैसे बात करना तो हम उन चीजों को सीख लेते हैं और एक वह होता है कि जो बचपन से हमारे अंदर आता है कि यह बच्चा हमारी शादियां होती है तो गुण क्यों मिलाते है घर वाले गुण इसलिए मिलाते हैं ताकि लड़का और लड़की दोनों जो है उनके गुण मिल जाए तो लड़ाईया नहीं होगी मान लोग गुण नहीं मिलते हैं तो फिर समस्यां पैदा होती है तो उसका व्यक्तित वा तो बिखतीत ये होता है वह थो चाहता है कि मदद करना चाहता है और अब क्या होगा अब क्लेश पैदा होगा है तो इसलिए साधी करो तो गुण मिला के करो ताकि कि अलेश बैदानी होगर में तो यह होता है आपका क्या व्यक्तित्व यह होती है आपकी पर्सनेटी ठीक है तो अभी इसके ऊपर थोड़ी सी ओर डिसकस करते हैं अपन तो इसको आप एक स्क्रिंशॉट ले लीजिए इसका यह इसको नोट कर लीजिए मैं आपको इसको खतम कर लाखे इनों ने बोला है कि यह बना है अचेतन से इड़ की और से शिय ओक्ता है कि इसमें क्या-कै चीजे और व्यक्ता है जिसमें इंच्छाह को होती है बहुत सारी हैना बस वह अंदर हिअन्दर कहीं जैसे कि वह मैंने बूला था था न सबक्वनक्रियों एक तरश्च है इगो जिसमें चेतना होती है घुती है मन्त भी एक रियल इश्त्त्ती होती आदमी कि इह जो इसमें एगो आ जाता है मतलब मैं ल divergence जिसमें नेतिक मन और आदर्स होते हैं जिसको बहुत तो यह तीन चीजों से व्यक्तित्व बनता है यह कहाखą सिग्मन ट। ठीक है, आलपोर्ट ने क्या कहा है, इन्होंने कहा है कि जो व्यक्तित्व होता है, वो एक तरह से वातावरन से निर्मित होता है, तो यह जो परिभाशा है यह आपके एक्जाम में पूछी जा सकती है, तो आलपोर्ट ने कहा है कि जो व्यक्तित्व होता है, वो वातावरन से वातावरन जैसी बाते करते हैं तो वह यह लोगThese यह कोई को ईदिन भर है कुछ अच्छा नहीं दिखता है तो इसमें आपको जैसे बहुत सारे ऐसा होता है कि लोग आपको हट करने कोशेश करते हैं जैसे हम लोग वीडियो बनाते हैं तो लोग यह ने देखते हैं कि यह जो लोग है कम से कम इतना समय निकाल के हमारे लिए वीडियो बना रहे हैं अगर हम में को किसी से एक लाइन भी सीखने को मिली है तो वो मेरा गुरू हो गया लेकिन उसके बावजूद भी लोग जो हैं कमेंट में जैसे आपने देखा होगा बहुत सारा मेरी मेरी बात नहीं कर रहा हूं दूसरे भी लोगों की वीडियो होते हैं वहां पर कुछ भी लिख देते हैं कि यह ऐ जफाय को जोता है उसका प्रभाव सामनेवाले की अपर कभी नहीं पड़एगा उसका प्रभाव आपके ऊपर ही पड़ेगा कहीं नहीं तो वह बाली बात है तो आलप नाय एसा कहा है मैं नहीं कहा है शिख्य अ क्कूर्णunya कुसक्छ ने हैं flash recording आत्म का व्यक्तित वो गोला करती आयत करती पर लंबाव बक पर ल्लाव मेरा जानीे स्ट उसका स्क्रीन शोट अघ्ण चलिए अब हम एक और बहुत इंपोर्टेंट शीच पढ़ लाते हैं कि यहां से आपके डेफिनेटली क्योशन्स बनेंगे ठीक है व्यक्तित्व के सिद्धान किस-किस ने दिये थे थे अब देखिये दोस्तों इस करेंगे ऱोब खालुडे धिक टीक है के react-फिक है इसके अलाव从 1、 mapped किस ने दिया थे यह अलपॉर्ट नहीं दिया थे और जीव सिद्धान किस ने दिया था गोल्दस्टी ठीक है और नव फ्रायर्ड सिंधान्त दिया था ये इरिक फ्रॉम करेंहार्णी और इरिक सन्न तो ये सारी चीजें आप याद रखिएगा अब देखिए दोस्तों इसकी हम लोग एक ट्रिक बना लेते हैं ताकि हमको याद रहे है देखो मैंने केसे ट्रिक बना रखिए कि मन जो लगता है ये फ्राईडे को अच्छा लगता है टीवी देखने का मुवी कब रिलीज होती है बतावा फ्राईडे को रिलीज होती है तो He Me ilरा मिन या आप आत्मा को जैसे की दुखाओ मत मतलब उसको मसलो जैसे हम किसी के आत्मा को दिखाते हैं मतलब उसका गला दबा रहे हैं तो हमारी लेंग्वेज में बोलते हैं मसलना तो किसी के आत्मा को मत मसलो तो आप मसलो का रिलेशन बिठाना आत्मा से है ना इसके अलावा रचना रचन तो रचना शेल्डन आलपोर्ट का आलपोर्ट हो जाएगा और सभी जीवों को गोल्ड से बहुत प्रेम होता है तो और बचा नव फ्रायड तो नव फ्रायड जो है वो तीन इरिक फ्रॉम करेंहार्णी और एरिक सन ठीक है तो यह तीनों आप याद रखने ना एक ई अब जैसे गोल्ड गोल्ड का रिलेशन जीव से बैठ गया फ्रायडे मन मनोग्यानिक हो गया है ना मनोग्य विशलेशन और आत्मा को मत मसलो तो आत्मा का मसलो हो गया और रचना शेली रचना शेली हो गया यह फटाक से हमको याद हो गए ठीक है चलो यह वीडियो आपको कै पर देखना चाहते हैं तो मुझे कमेंट जरू करें क्योंकि जब आप लोग करते हैं और हम लोग आपके लिए और अच्छा-च्छा मटेरियल निकाल के लाते देखिए तयारी आप भी कर रहे हैं अपने लेवल से लेकिन महानलोग की इस 20 मिट के वीडियो से जैसे कि हमारे चैनल पर आप 5 लोग पढ़ा रहे हैं और उन से आपको वह लोग भी सर्च करते हैं हमें ने भी जैसे कि इन चीजों को देखा मैंने बहुत पहले पढ़ा था तो लेकिन मुझे इंटरेस्स बहुत ज्यादा इन चीजों में आज मैंने इन चीजों मैंने सूचा कि आप लो हम पर क्या करना है कॉम्पिटिशन करना जितने ज्यादा आप ला सकते हो ऐसा कभी मैं सुचना है 10.500 में से मुझे 20 नहीं नहीं 10.500 में से तो मेरी शीट पकी होगी ठीक है तो हम तैयारी वेशिक करें ठीक है धनिवार वीडियो अच्छा लगा हो तो शेर करें